महिला प्रधान देश में हमेशा से बात महिलाओं के सम्मान और सुरक्षा की बात होती है। आज राजधानी में महिलाओं ने महिलाओं को सम्मान दिया है। हम बात कर रहे हैं नारी शक्ति की और नारियों की, जो थर्ड जेंडर को आज सम्मानपूर्वक एक अनूठे कार्यक्रम में शामिल होकर सम्मानित कर रहे हैं। इस समय हमारे साथ थर्ड जेंडर से प्रमुख नरगिस जी हैं, इनसे बात करेंगे। नरगिस जी, आज नारियों की टीम आपके साथ है, आपको सम्मानित, आपकी पूरी टीम को सम्मानित किया गया है। आगे भविष्य में भी आपके सहयोग के लिए खड़े होने की बात कही गई है। इस सम्मान को पाकर कैसा लग रहा है?
हमको बहुत अच्छा लग रहा, बढ़िया अच्छा लग रहा। मेरे भाभी जी लोग हमको बुलाए हैं, इज्जत सम्मान दिए, हम इनके आभारी हैं। हम इन लोग को कमाई खाते हैं, हमारे जजमान हैं, मेरे दाता हैं। हमको अंदर से बहुत खुशी महसूस हो रहा। हमारे जीजी लोग, मेरे भाभी जी लोग, मेरे माँ लोग हमको बहुत इज्जत सम्मान दिए, हमको बहुत खुशी लगा। अंदर से एकदम हृदय से बहुत खुश है, खुशी से आंख में आंसू छलक गया।
वर्तमान में जो समाज की स्थिति परिस्थिति है, जो सामाजिक ताना बाना है, उसमें थर्ड जेंडर को कहीं ना कहीं दूसरे नज़र से देखा जाता है।
हाँ जी, हाँ जी, सही बात।
तो इसको लेकर के क्या कुछ आप लोगों की कुछ जिज्ञासा है कि आगे क्या होना?
देखिए बाबू, ये दुनिया है, कितने किस्म के दुनिया है, बहुत किस्म के। अब क्या मैं बोलूँ, बहुत तरह के इंसान है। कोई प्यार करता है तो कोई दुत्कारता है, कोई सर पे बिठाता है, कोई सोफा में बिठाता है, कोई देख के दरवाज़ा बंद कर लेता है। बहुत तरह के इंसान से गुजरना पड़ता है हम लोग को भी। हम लोग घर घर जाते हैं, हर जात के घर जाते हैं, हर एक गरीब अमीर rice, third class first class, rich man poor man, सबके घर हम लोग जाते हैं। तो सबको तरफ सबसे गुजरना पड़ता है हम लोग को। कोई खूब प्यार करता है, ऐसा प्यार करता है जैसे अपना माँ बाप हो। अब
लोगों का सपोर्ट तो मिलता है, ऐसे में जो स्थिति है वर्तमान में आप लोगों की, क्या लगता है कि सरकारी तौर पर जो योजनाओं का लाभ मिलना चाहिए वो थर्ड जेंडर को नहीं मिल पा रहा है, ऐसा कुछ है?
नहीं नहीं, कुछ भी नहीं मिल रहा हम लोग को सरकार के तरफ से, कुछ भी नहीं मिल रहा है।
तो कुछ उम्मीद है सरकार से?
क्यों नहीं है उम्मीद, तो आस है हमारे सरकार जी से, सरकार से, हमारे भारत के सरकार। हाँ।
बिल्कुल, आज जो नारी शक्ति की ओर से अखिल भारतीय महिला मारवाड़ी महिला सम्मेलन की ओर से सम्मानित किया गया है, इन, इनके अध्यक्ष जो हैं वो हमारे साथ बथवाल जी है। बथवाल जी, आज जो सम्मान इनको मिला, क्या आगे भी इस तरह से इस तर, ये कार्यक्रम चलता रहेगा?
बिल्कुल चलेगा, क्योंकि ये हमारे अर्धनारीश्वर हैं और इनके आशीर्वाद से ही हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो हम लोगों को तो इनके लिए सोचना ही चाहिए ना कि इनकी लाइफ को हम लोग कैसे सरकार से एक विरोध पत्र प्रकट करके और भी बहुत सी जगहों पे अपनी बातों को रखेंगे और इनकी पूरी डिटेल निकालेंगे। क्योंकि अभी मुझे एक शाखा से पता चला था कि इनका इतना बड़ा समाज है कि उसने लिया था कि मैं आपको प्रतिज्ञा करती हूँ कि मैं दस हज़ार लोगों का अंगदान कराऊंगी।
मतलब कि किन्नर समाज से। तो मैं सोच सकती हूँ कि इतने बड़े समाज की क्षमता, उनके गुण को हम लोग कैसे काट कर और अपने अपने देश को पीछे ले जा रहे हैं।
आप भी महिला हैं, नारी हैं, किन्नरों को जो सम्मान मिला, आपने कहा कि आगे की जो योजनाएं हैं, जो हमारे ओर से सहयोग होगा वो दिया जाएगा, कैसे इनकी, इनके सहयोग के लिए, सहायता के लिए आप लोग आगे आए?
हम लोग जो भी यथासंभव होगा वो करेंगे और बीच बीच में जब भी चाहेंगे तो करेंगे उसमें। साल में एक बार, दो बार जो भी सकेंगे करेंगे हम लोग।
आज जो सम्मानित किया गया, आप भी यहाँ मौजूद हैं, इन किन्नरों के लिए क्या कुछ आपके मन से आपका जो भाव है वो क्या कहना चाहिए?
इस पूरे प्रोग्राम का निष्कर्ष यही निकलता है कि हमारी राष्ट्रीय अध्यक्ष ने जो बीड़ा उठाया है इनको समाज में सम्मान दिलाने का, सबसे पहले हमें शिक्षा की व्यवस्था करनी पड़ेगी। सरकार के लिए स्कूलों में भी इन्हें प्राथमिकता देनी पड़ेगी। उसके बाद दूसरा है कि इन्हें कोई जो इनके अंदर टैलेंट है, कोई एक रोजगार देना होगा जिसके कारण ये आर्थिक रूप से स्वावलंबी बने। किसी भी चीज़ के लिए अपने पैर पर खड़े होने के लिए अर्थ की अत्यंत आवश्यकता होती है। तो जब तक ये आर्थिक रूप से स्वावलंबी नहीं बनेंगी, इनकी समाज में पहचान नहीं बन सकती है और ये अति आवश्यक है।
बिल्कुल, तो महिलाओं की ओर से अर्ध, अर्ध महिलाओं को, थर्ड जेंडर की महिलाओं को ये सम्मान कहीं ना कहीं सराहनीय मानी जा रही है और इनकी जो सरकार की ओर से जो योजनाओं का लाभ इन्हें नहीं मिल रहा, इन महिलाओं के सहयोग में नारी ही अब नारी की सहायता के लिए बीड़ा उठा चुकी हैं। अब देखना होगा इन महिलाओं के सहयोग में दूसरी महिलाओं का क्या कुछ सहयोग होता है और क्या कुछ योजनाओं का लाभ होता है, ये आने वाला समय बताएगा। अपने सहयोगी नवल के साथ मोइजुद्दीन, samacharplus ranchi.